या देवी सर्वभूतेषु माता कुष्मांडा रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जय माता दी दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज है नवरात्रि का चौथा दिन और नवरात्रि के चौथे दिन माता कुष्मांडा की पूजा की जाती है। सूर्य के संपूर्ण तेज को धारण करने वाली maa kushmanda अपने भक्तों को निरोगी काया और प्रसिद्धि का आशीर्वाद देती है। नवरात्र के चौथे दिन माँ की आराधना से जीवन में सकारात्मक ऊर्जा की वृद्धि होती है। आइए अब जानते हैं देवी कुष्मांडा के स्वरूप के बारे में। देवी कुष्मांडा नवदुर्गा का चतुर्थ स्वरूप है और नवरात्रि का चौथा दिन माँ के इसी स्वरूप को समर्पित है। पुराणों के अनुसार देवी कुष्मांडा ने ही इस ब्रह्मांड की रचना की थी, इसलिए ये सृष्टि की आदि स्वरूपा कहलाती है। जो साधक सच्चे मन से maa kushmanda की आराधना करता है, माँ उसके सभी कठिन मार्गों को सुगम बनाती है और वह साधक उच्च पद को प्राप्त होता है। maa kushmanda सिंह पर विराजमान है और उनका यह स्वरूप सूर्य के समान आभा और तेज से परिपूर्ण है। माँ की आठ भुजाएं हैं, इसलिए उन्हें अष्टभुजा भी कहा जाता है। माता ने अपनी आठ भुजाओं में कमंडल, धनुष, बाण, कमल, चक्र, अमृत कलश, गदा और सिद्धि और निधि प्रदान करने वाली जपमाला धारण की हुई है। पुराणों में वर्णित कथा के अनुसार एक समय ऐसा था जब यह ब्रह्मांड अस्तित्व में नहीं था और चारों ओर अंधकार फैला हुआ था। तब माँ आदि शक्ति से देवी का एक रूप उत्पन्न हुआ। माँ का यह स्वरूप सूर्य के समान प्रकाशवान था। उस समय उस स्वरूप के मुखमंडल पर एक मधुर मुस्कान प्रकट हुई और इससे ब्रह्मांड का सृजन हुआ। इस ब्रह्मांड के सृजनकर्ता होने के कारण माँ के इस स्वरूप को कुष्मांडा के नाम से पुकारा जाने लगा। उन्होंने सूर्य को अपना वासस्थान बना लिया। पूरे ब्रह्मांड में केवल maa kushmanda ही इतनी शक्तिवान है कि वे सूर्य के केंद्र में निवास करती है। maa kushmanda सूर्य के केंद्र में रहकर इसे प्रकाश और ऊष्मा प्रदान करती है और सौर मंडल का संचालन करती है। यह थी माता आदिशक्ति के कुष्मांडा स्वरूप की उत्पत्ति की कथा। देवी कुष्मांडा को पूजने के लिए नवरात्रि का चौथा दिन बहुत उत्तम होता है। वेदों के अनुसार नवरात्रि के चौथे दिन साधक का मन अनाहत चक्र में अवस्थित होता है, इसलिए इस दिन maa kushmanda की आराधना से साधकों के भीतर सृजनशीलता विकसित होती है।
माता कुष्मांडा की उपासना से साधकों को समस्त व्याधियों से सदा के लिए मुक्ति मिलती है और उन्हें जीवन में सुख, समृद्धि और उन्नति का आशीर्वाद मिलता है। माता को कुष्मांड नाम का एक सफेद फल अर्पित किया जाता है। इनकी उपासना से साधकों को सिद्धियों और निधियों में वृद्धि का आशीर्वाद मिलता है। उनके समस्त शोक दूर होते हैं और वे आयु और यश से फलीभूत होते हैं। तो दोस्तों, ये थी माता कुष्मांडा की व्रत कथा। आपको ये कथा कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारी आने वाली सभी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें।